हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आपका रिजल्ट बहुत अच्छा आया है, ठीक है। जैसा आपने रिस्पांस दिया, आपने कमेंट्स में बताया, बहुत अच्छा रिजल्ट था। इस बार बैक भी बहुत कम बच्चों की आई है और जिनकी पहले आ चुकी थी उनका बैक भी क्लियर हो गया है, ठीक है। कुछ ही बच्चे हैं जो थोड़े डिसअपॉइंटेड हैं, लेकिन उम्मीद है कि वो भी अच्छा कर लेंगे, ठीक है, बैक क्लियर कर लेंगे, ठीक है। इस बार ज़्यादा बैक नहीं आई, बहुत अच्छा रिजल्ट रहा आप लोगों का, ठीक है। वैसे जैसे जो शुरुआत में डेटा आया था उसके हिसाब से बहुत ज़्यादा बैक लोगों की आ रही थी, ठीक है, बहुत ज़्यादा फेल बताए जा रहे थे, लेकिन अपने चैनल में जितने भी कमेंट्स हैं उस हिसाब से बहुत ही कम बच्चे ऐसे थे जिनका बैक आया होगा, ठीक है। बहुत अच्छा रिजल्ट रहा है, तो मुझे उम्मीद है कि फोर्थ सेम में भी आप लोग ऐसे ही कंटिन्यू करेंगे, बहुत अच्छा करेंगे, ठीक है। तो फोर्थ सेम की तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि इसका रिजल्ट आ गया, इसका मतलब ये है कि अगले एग्जाम की वो तैयारी कराना शुरू कर देगी पीएनपी, ठीक है। तो अच्छे से पढ़ना स्टार्ट कर देना, ठीक है। फोर्थ सेम का जितना भी हो गया उसे अच्छे से रिवाइज़ कर लें। नोट्स जब तक कंप्लीट होंगे तब तक जितना हो सकता है उतना रिवाइज़ कर लें, फिर आपको सिर्फ रिवीजन करना पड़ेगा नोट्स से, बाकी कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ज्योग्राफी में अपना जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है उत्तर प्रदेश की सांस्कृतिक विरासत, मेले व त्यौहार, ठीक है। तो इसमें हमें क्या पढ़ना है, उत्तर प्रदेश में जो भी सांस्कृतिक विरासत है, मतलब जो बड़े-बड़े शहर हैं उनके बारे में क्या चीज़ें खास है उसके बारे में पढ़ना है हमें, जो मेले यहाँ पर लगते हैं, जो त्यौहार यहाँ पर मनाए जाते हैं उनके बारे में पढ़ना है, ठीक है। तो सबसे पहले पुरातात्विक विरासत के बारे में पढ़ लेते हैं, जिसमें सबसे पहला नाम आता है सारनाथ का। सारनाथ का नाम आप सभी ने सुना होगा। उत्तर प्रदेश में वाराणसी से सात मील दूर ये स्थित है, ठीक है। अगर हम जानते हैं बनारस कहाँ पर स्थित है, वाराणसी कहाँ पर स्थित है, तो उससे सात मील दूर पर स्थित है ये सारनाथ, ठीक है। यहाँ पर महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था। इसका प्राचीन नाम ऋषिपत्तन मृगदाव था, ठीक है। तो सारनाथ को पहले किस नाम से जाना जाता था? तो ऋषिपत्तन मृगदाव के नाम से जाना जाता था। अशोक ने सारनाथ में कई बौद्ध स्थापत्यों का निर्माण कराया था। गुप्त काल में सारनाथ एक प्रमुख कला केंद्र के रूप में विकसित हुआ। सम्राट अशोक ने सारनाथ में एक भव्य प्रस्तर स्तंभ की स्थापना की, जिसमें अशोक की घोषणाएं और आदेश उत्कीर्ण हैं, ठीक है। देखिए सारनाथ के बारे में क्या है कि ये बनारस से सात मील दूर स्थित है। यहाँ पर जो महात्मा बुद्ध थे उन्होंने सबसे पहला अपना उपदेश यहीं पर दिया था, ठीक है। इसका प्राचीन नाम क्या है? तो ऋषिपत्तनम मृगदाव, ठीक है, इसका प्राचीन नाम है। अशोक ने क्या किया था, यहाँ पर सारनाथ में कई सारे बौद्ध स्थापत्यों का निर्माण कराया था, ठीक है। और गुप्त काल की अगर हम बात करें तो सारनाथ क्या था, एक प्रमुख कला केंद्र के रूप में विकसित हुआ था, ठीक है। गुप्त काल की बात हो रही है तो यहाँ पर जो सारनाथ था एक प्रमुख कला केंद्र के रूप में विकसित हुआ था। सम्राट अशोक ने यहाँ पर एक भव्य प्रस्तर का निर्माण कराया था, जिसमें उनकी घोषणाएं वगैरह जो होती हैं, उनके आदेश वगैरह थे, वो सारे इसमें उत्कीर्ण हैं। तो ये सारनाथ के बारे में हो गया, ठीक है। अब हम बात करेंगे अपने दूसरे शहर यानी कि आगरा की। आगरा की अगर हम बात करें तो इसे सिकंदर लोदी ने बसाया था, ठीक है। सिकंदर लोदी ने 1504 ईस्वी में इसकी नींव रखी थी, ठीक है। तो 1504 ईस्वी में इसकी नींव रखी थी और 1506 में इसे अपनी राजधानी बना लिया था, ठीक है। सिकंदर लोदी की बात हो रही है जब लोदी वंश चल रहा था।
तो सिकंदर लोदी थे 1504 में उन्होंने आगरा शहर की नींव रखी। यमुना नदी के निकट ये स्थित है। पंद्रह ईस्वी में अकबर ने यहाँ लाल पत्थर का किला बनवाया, जिसे हम लोग लाल किला के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो कब बनवाया था? तो पंद्रह ईस्वी में अकबर ने यहाँ लाल पत्थर का किला बनवाया। आगरा का लाल किला अपने युग की दुर्ग निर्माण कला का उत्कृष्ट उदाहरण है। ठीक है, उस समय की अगर हम बात करें तो उस टाइम इतनी अच्छी इमारत कोई नहीं बनी थी, तो इसलिए लाल किला को क्या कहा जाता है? अपने युग की दुर्ग निर्माण की उत्कृष्ट उदाहरण कहा जाता है। ठीक है, पंद्रह ईस्वी से लेकर सोलह ईस्वी तक आगरा को मुगल साम्राज्य की राजधानी होने का गौरव प्राप्त हुआ। ठीक है, तो पंद्रह से लेकर सोलह तक क्या था? आगरा को मुगल साम्राज्य की राजधानी बनाया गया। आगरा की शान ताजमहल शाहजहां द्वारा यहाँ पर बनवाया गया था। ठीक है, तो आगरा की शान कहा जाता है, देश की भी शान कहा जाता है, बहुत अच्छा बना है। ठीक है, स्थापत्य कला का बहुत बढ़िया उदाहरण है वो। ठीक है, तो आगरा की शान क्या है? ताजमहल। और इसे किसने बनवाया था? तो शाहजहां ने बनवाया था। आगरा स्थापना काल से ही व्यापार, वाणिज्य एवं उद्योग का केंद्र है। ठीक है, जब से आगरा की स्थापना हुई तो यहाँ पर बहुत बढ़िया व्यापार होता रहा, आज के समय भी बहुत अच्छा होता है बिजनेस वगैरह। ठीक है, वाणिज्य एवं उद्योग का केंद्र है। तो आगरा के बारे में इतना ही है कि सिकंदर लोदी ने 1504 में इसे बसाया था, इसकी नींव रखी थी। 1506 में इसे अपनी राजधानी बनाया था। उसका जब मुगल काल आया तो पंद्रह ईस्वी में अकबर ने यहाँ पर लाल पत्थर का किला बनवाया, जिसे हम लोग लाल किला के नाम से जानते हैं, जो अपने समय की दुर्ग निर्माण का उत्कृष्ट उदाहरण था। ठीक है, पंद्रह ईस्वी से लेकर सोलह ईस्वी तक आगरा को मुगल साम्राज्य की राजधानी होने का गौरव प्राप्त हुआ। ठीक है, तो इस समय ये राजधानी थी, जब तक अकबर रहे तब तक ये राजधानी रही, उसके बाद राजधानी दिल्ली को बना दिया गया। ठीक है, आगरा की शान ताजमहल शाहजहां द्वारा यहाँ पर बनवाया गया था। और आगरा की बात करें तो जब से इसकी स्थापना हुई तब से ही ये व्यापार, वाणिज्य और उद्योग का केंद्र रहा। तो इतना आगरा के बारे में आपको लिखना है। ठीक है, और भी चीज़ें लिख सकते हैं, यमुना नदी के किनारे स्थित है, ये सारी चीज़ें बना बना कर भी लिख सकते हैं। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे आलमगीरपुर की। आलमगीरपुर का नाम बहुत लोगों ने सुना होगा, बहुत स्टूडेंट ने नहीं भी सुना होगा। ठीक है, अगर आपने हड़प्पा सभ्यता के बारे में सुना है तो इसका नाम जरूर सुना होगा। ठीक है, अगर हड़प्पा सभ्यता की हम बात करें तो हम उसकी सीमाएँ देखते हैं कि पूरब में कहाँ सीमा जा रही है, पश्चिम में कहाँ जा रही है, दक्षिण में कहाँ है, उत्तर में कहाँ है। तो सबसे पूर्वी सीमा जो थी हड़प्पा सभ्यता की वो आलमगीरपुर थी, जो मेरठ में स्थित है। उत्तर प्रदेश में मेरठ जिला जो है वहाँ पर हिंडन नदी के तट पर आलमगीरपुर स्थित है। ठीक है, ये सबसे पूर्वी सीमा थी हड़प्पा की। ठीक है, तो इसके बारे में जान लेते हैं। उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में हिंडन नदी के तट पर स्थित आलमगीरपुर में हड़प्पाकालीन संस्कृति के अवशेष मिले। ठीक है, तो ये जगह थी जहाँ पर हड़प्पाकालीन जो संस्कृति उसके अवशेष मिले थे। यहाँ के मृदभांड और आभूषण हड़प्पा के ही अनुरूप हैं। ठीक है, अगर मृदभांड की बात करें, जो मिट्टी के बर्तन वगैरह जो बनते थे या जो आभूषण वगैरह जो मिले हमें हड़प्पा से, तो यहाँ पर जो मिले वो सेम ही थे। ठीक है, उसमें अंतर नहीं था। यहाँ से चित्रित धूसर भांड के साथ साथ काले लाल भांड प्राप्त हुए हैं। ठीक है, चित्रित धूसर भांड मतलब जो बर्तन वगैरह होते हैं जिसमें चित्र वगैरह बने होते हैं तो उसे चित्रित धूसर भांड कहते हैं। और साथ ही साथ काले लाल भांड प्राप्त हुए, मतलब कलर होता है उसमें, काले रंग के बर्तन होते हैं, कुछ लाल रंग के बर्तन होते हैं, उनमें कलर किया जाता है। तो ये सारे, यह वह स्थल है जहाँ से प्राप्त लोहे एवं तांबे की वस्तुओं से ज्ञात होता है कि यहाँ के लोग इन धातुओं से परिचित थे। ठीक है, तो यहाँ पर बहुत सारी लोहे की चीज़ें मिली, बहुत सारी तांबे की चीज़ें मिली, जिससे हमें ये चीज़ें समझ में आती कि उस समय के जो लोग थे उन्हें धातुओं का परिचय था। ठीक है, वो धातुओं से परिचित थे।
ठीक है, तो आलमगीरपुर के बारे में ज़्यादा नहीं है, आप लिख सकते हैं कि ये कहाँ पर स्थित है। तो उत्तर प्रदेश राज्य के मेरठ जिले में हिंडन नदी के तट पर आलमगीरपुर स्थित है। ठीक है, ये हड़प्पाकालीन संस्कृति के यहाँ पर अवशेष मिले। ठीक है, और एक प्रमुख स्थल था हड़प्पाकालीन सभ्यता का, और हड़प्पा सभ्यता का सबसे पूर्वी सीमा जो थी वो आलमगीरपुर ही थी। ठीक है, ये चीज़ आप लिख सकते हैं। और लिख सकते हैं कि यहाँ पर जो मृदभांड थे, आभूषण थे, वो हड़प्पा सभ्यता के अनुरूप ही थे। ठीक है, यहाँ पर चित्रित धूसर बाण के साथ साथ काले और लाल भान प्राप्त हुए। यह वह स्थल है जहाँ पर प्राप्त लोहे तथा तांबे की वस्तुओं से यह ज्ञात होता है कि यहाँ के जो लोग थे उन्हें इन धातुओं का परिचय था। ठीक है, वो परिचित थे इन धातुओं से। ठीक है, तो इतना आपको आलमगीरपुर के बारे में लिखना है। फिर अपना जो नेक्स्ट है वो है फतेहपुर सीकरी। इसका नाम भी आपने काफ़ी सुना होगा। फतेहपुर सीकरी एक नगर है जो कि मुगल सम्राट ने सन 1571 में बसाया था। ठीक है, कौन से मुगल सम्राट ने बसाया था? तो अकबर ने बसाया था। ठीक है, फतेहपुर सीकरी क्या है? एक नगर है जो मुगल सम्राट अकबर ने 1571 में बसाया था। अकबर के राज्य में 1571 से लेकर 1585 तक मुगल साम्राज्य की राजधानी रही थी। ठीक है, तो अकबर ने इसे राजधानी घोषित किया था 1571 से लेकर 1585 तक। यहाँ सभी भवन प्रायः लाल पत्थर से बनाए गए थे। ठीक है, तो उस समय लाल पत्थर काफ़ी, मतलब एक चीज़ नहीं आती कि कोई नई चीज़ आती तो बहुत ज़्यादा एकदम प्रचलन में आ जाती, तो उसमें लाल पत्थर का प्रचलन था। लाल किला बनवाया था इन्होंने, ठीक है, आगरा में। उसके बाद लाल पत्थर से पूरा फतेहपुर सीकरी बनवा मारा इन्होंने। ठीक है, तो वही था कि उस समय यहाँ पर जितने भी भवन थे वो लाल पत्थर के बनवाए गए थे, जिसमें बुलंद दरवाज़ा, जोधाबा जोधाबाई का महल, दीवाने खास, बीरबल महल, इबादत खाना उल्लेखनीय है। ठीक है, बहुत सारी चीज़ें बनवाई थी जिसमें हमने तीन चार के नाम बताए हैं आपको। ठीक है, तो इसमें क्या क्या चीज़ें बनी है फतेहपुर सीकरी में? तो बुलंद दरवाज़ा देखने को मिलेगा आपको, जोधाबाई का महल देखने को मिलेगा, दीवाने खास देखने को मिलेगा जहाँ पे मीटिंग वगैरह ये करते थे, बीरबल महल देखने को मिलेगा आपको, इबादत खाना देखने को मिलेगा। तो ये सारे उल्लेखनीय है फतेहपुर सीकरी में। ठीक है, जिसे किसने बसाया था? मुगल सम्राट ने 1571 में से बनवाया था और 1571 से 1585 तक ये मुगल साम्राज्य की राजधानी रहा था। ठीक है, और यहाँ पर जितने भी भवन हैं वो लाल पत्थर के बनवाए गए हैं। ठीक है, तो ये फतेहपुर सीकरी के बारे में हो गया। अब लास्ट जो हमारा शहर है वो है कुशीनगर, इसके बारे में भी जान लेते हैं। उत्तर प्रदेश के देवरिया जिले में ये स्थित है। छठी शताब्दी ईसा पूर्व कुशीनगर मल्ल जनपद की दो राजधानियों में से एक थी। ठीक है, तो ये कहाँ का है? तो देवरिया जो आपने जिला सुना होगा तो वहाँ पर ये स्थित है कुशीनगर। ठीक है, अगर हम छठी शताब्दी की बात करें तो छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में जो कुशीनगर था वो जो मल्ल जनपद था, आपने सोलह जनपदों के बारे में पढ़ा था, उसमें एक जनपद था मल्ल जनपद। तो उसकी दो राजधानियां थी, उनमें से एक राजधानी आपकी कुशीनगर थी। ठीक है, महात्मा बुद्ध के अवशेषों पर मल्लों ने एक स्तूप का निर्माण करवाया था यहाँ पर। ठीक है, तो महात्मा बुद्ध के जो अवशेष यहाँ पर मिले थे तो उनके ऊपर जो मल्ल थे उन्होंने क्या किया था, एक स्तूप का निर्माण कराया था। सम्राट अशोक के शिलालेख से यह ज्ञात होता है कि अशोक ने इस स्थान की यात्रा की थी। ठीक है, तो अशोक के जो शिलालेख मिले हैं उनमें एक शिलालेख से यह ज्ञात होता है कि जो सम्राट अशोक थे उन्होंने कुशीनगर की यात्रा की थी। ठीक है, तो ये कुशीनगर के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं, जो भी आपको पता है आप और भी चीज़ें लिख सकते हैं। ठीक है, तो उत्तर प्रदेश के देवरिया जिले में ये स्थित है। छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व कुशीनगर जो था वो मल्ल जनपद की दो राजधानियों में से एक था। महात्मा बुद्ध के जो अवशेष यहाँ पर प्राप्त हुए उसके ऊपर यहाँ पर मल्लों ने एक स्तूप का निर्माण कराया। सम्राट अशोक के शिलालेख से यह ज्ञात होता कि उन्होंने इस जगह की यात्रा की थी। ठीक है, तो ये कुशीनगर के बारे में हो गया।
अब हम बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश के प्रमुख मेलों के बारे में। ठीक है, उत्तर प्रदेश में प्रतिवर्ष 2250 मेलों का आयोजन किया जाता है। इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं और थोड़े बहुत कम भी हो सकते हैं। ठीक है, ये लगभग में है कि लगभग 2250 मेलों का आयोजन किया जाता है, जो राज्य की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत के प्रतीक हैं। ठीक है, जो क्या दिखाते हैं तो वो राज्य की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत के प्रतीक हैं। ठीक है, ये सब दिखाते हैं कि क्या संस्कृति है यहाँ की उत्तर प्रदेश की, इसके बारे में हमें इससे प्राप्त प्राप्त होता है, मतलब पता चलता है। ठीक है, अगर हम बात करें कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा मेले किस ज़िले में लगते हैं, तो सबसे ज़्यादा जो मेले हैं वो आपके मथुरा में देखने को मिलेंगे आपको। बहुत सारे मेले लगते हैं मथुरा में। और सबसे कम की अगर हम बात करें तो वो आपके लगते हैं आपके पीलीभीत में। ठीक है, सबसे ज़्यादा मेले कहाँ देखने को मिलेंगे आपको? तो मथुरा में देखने को मिलेंगे, सबसे कम आपको पीलीभीत में देखने को मिलेंगे। ठीक है, ये चीज़ याद कर लेना। उत्तर प्रदेश में प्रतिवर्ष कितने मेले लगते हैं? तो लगभग 2250 मेलों का आयोजन किया जाता है, जो राज्य की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत के प्रतीक हैं। अब कुछ मेलों के आपको याद रखना है कि ये मेला कहाँ पर लगता है। ठीक है, तो इनके बारे में एक नंबर में आपसे पूछ सकता है कि कुंभ मेला जो है वो किस स्थान पर लगता है उत्तर प्रदेश में, या कितने समय बाद लगता है। ऐसे करके क्वेश्चन आएगा कि माघ मेला कहाँ पर लगता है, बटेश्वर मेला कहाँ पर लगता है। ये मेले बहुत फेमस हैं और आपको ये टेट में भी पढ़ने पड़ेंगे, इसलिए अभी से ही अच्छे से याद कर लो। ठीक है, तो टेट में दोबारा इतना नहीं पढ़ना पड़ेगा क्योंकि टेट में भी सेम चीज़ें हैं, सेम टॉपिक हैं। तो हम बात करें कुंभ मेले की, तो प्रति वर्ष, सॉरी प्रति वर्ष नहीं, प्रति बारहवें वर्ष संगम स्थल प्रयागराज में ये लगता है। ठीक है, जहाँ पर तीनों नदियों का संगम है, गंगा यमुना सरस्वती, तो वो संगम स्थल पर प्रयागराज में, जो पहले इलाहाबाद कहलाता था, वहाँ पर प्रति बारह वर्ष बाद ये लगता है। ठीक है, हर बारहवें वर्ष में ये लगेगा। ठीक है, और अर्ध कुंभ की बात करें तो बारहवें वर्ष बाद आपका कुंभ लग रहा है, तो अर्ध कुंभ कब लगेगा? छह वर्ष बाद लगेगा। ठीक है, तो प्रति छठवें वर्ष क्या होता है, प्रयागराज में ही अर्ध कुंभ लगता है। जैसे अभी 2019 में लगा था, अब शायद 2025 में लगेगा अर्ध कुंभ। ठीक है, तो ऐसे करके याद रखना कि जो कुंभ मेला है वो बारहवें वर्ष में लगता है और अर्ध कुंभ मेला है जो छठवें वर्ष में लगता है। ठीक है, और कहाँ पर ही लगेगा? ये प्रयागराज में ही लगते हैं दोनों। माघ मेला की बात करें तो ये प्रतिवर्ष लगता है, कहाँ लगता है? तो प्रयागराज में ही लगता है। ठीक है, यानी कि इलाहाबाद में ही लगता है माघ मेला। बटेश्वर मेला की बात करें तो बटेश्वर मेला एक पशु मेला है, ये चीज़ याद रखना। कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है लेकिन हमें नहीं पता होता कि बटेश्वर से लगता है कि नहीं कोई अच्छा मेला होगा। तो ये पशु मेला है जो आगरा में लगता है और ऊँटों का मेला कहलाता है ये। ठीक है, ऊँट वगैरह बहुत ज़्यादा खरीदे बेचे जाते हैं यहाँ पर, तो ये ऊँट मेला भी कहलाता है बटेश्वर मेला। और एक ये पशु मेला है जो कि कहाँ लगता है? आगरा में लगता है। फिर नौचंदी मेला बहुत फेमस है, मेरठ का है ये मेला, बहुत बड़ा लगता है। ठीक है, नुमाइश टाइप की बहुत अच्छी लगती है ये नौचंदी मेला। कहाँ पर स्थित है? तो मेरठ में स्थित है। देवा शरीफ मेला याद रखना, ये बाराबंकी में स्थित है। और कब लगता है? तो कार्तिक मास जब आता है तब लगता है ये। एक नंबर में आपसे पूछ सकता है कि किस मास में देवा शरीफ मेला लगता है, तो कार्तिक मास में लगता है। कहाँ लगता है? तो बाराबंकी में लगता है। रामनवमी मेला कहाँ लगता है? तो ये अयोध्या का फेमस मेला है रामनवमी मेला। ठीक है, और लास्ट है आपका देवी पाटन मेला। तो देवी पाटन मेला जो है वो आपका बलरामपुर का है। ठीक है, ये बलरामपुर में लगता है देवी पाटन मेला। इन मेलों को याद रखना। कुंभ मेला प्रयाग में लगेगा बारहवें वर्ष, अर्ध कुंभ लगेगा छठवें वर्ष में प्रयागराज में, माघ मेला प्रतिवर्ष लगता है, कहाँ लगता है? प्रयागराज में लगता है। बटेश्वर मेला जो पशु मेला है वो आगरा में लगता है।
नौचंदी मेला आपका मेरठ का है, देवा शरीफ आपका बाराबंकी का है जो कार्तिक मास में लगता है। रामनवमी मेला जो है वो अयोध्या में लगता है और देवी पाटन मेला जो है वो बलरामपुर में लगता है। ठीक है, तो ये बात होगी मेलों की। अब हम त्योहार की बात कर लें कि उत्तर प्रदेश में कौन-कौन से त्योहार मनाए जाते हैं। उत्तर प्रदेश में सभी धर्मों को मानने वाले लोग रहते हैं। यही कारण है कि यहाँ लगभग सभी धर्मों से संबंधित त्योहार बड़ी धूमधाम से मनाए जाते हैं। त्योहार जैसे होली, दिवाली, दशहरा, ईद, बैसाखी, क्रिसमस आदि। ठीक है, तो बहुत सारे त्यौहार हैं जो यहाँ पर मनाए जाते हैं, क्योंकि आपको पता है कि उत्तर प्रदेश एक ऐसा राज्य है यहाँ पर सभी धर्मों के लोग आपको देखने को मिलेंगे। हिंदू भी रहते हैं यहाँ पर, मुस्लिम भी रहते हैं, सिख भी रहते हैं, ईसाई भी रहते हैं, सभी धर्म के लोग यहाँ पर रहते हैं, जैन भी रहते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि जितने भी त्यौहार हैं बड़ी धूमधाम से मनाए जाते हैं। कहीं आपको गणेश चतुर्थी देखने को मिल जाएगी, ठीक है, तो बहुत सारे जो त्यौहार हैं वो देखने को मिलेंगे। ठीक है, जैसे अभी दिवाली आने वाली है तो बड़ी धूमधाम से मनाई जाएगी, ईद बहुत धूमधाम से मनाई जाती है, तो बहुत सारे त्यौहार यहाँ पर मनाए जाते हैं। अब कुछ उत्तर प्रदेश के धार्मिक स्थलों के बारे में पढ़ लेते हैं। ये एक नंबर में आपसे पूछ सकता है, ठीक है, कि फतेहपुर सीकरी जो है वो आगरा में स्थित है। किसके लिए फेमस है यहाँ पर, क्यों फेमस है, यहाँ पर क्या स्थित है? तो शेख सलीम चिश्ती की दरगाह जो है वो यहाँ पर स्थित है फतेहपुर सीकरी में। क्या स्थित है यहाँ पर? तो शेख सलीम चिश्ती की दरगाह यहाँ पर स्थित है, ठीक है। जौनपुर की अगर हम बात करें, जौनपुर जो जनपद है यहाँ पर अटाला मस्जिद स्थित है। एक नंबर में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि अटाला मस्जिद कहाँ पर स्थित है, चार ऑप्शन आपको दिए जाएंगे। तो जौनपुर जो है वहाँ पर अटाला मस्जिद स्थित है। वाराणसी की बात करें तो गंगा के चौरासी घाट यहाँ पर स्थित है। साथ ही साथ जो विश्वनाथ मंदिर है, बाबा विश्वनाथ का मंदिर, वो भी यहाँ पर स्थित है वाराणसी में, बहुत फेमस है बाबा विश्वनाथ का मंदिर, ठीक है। और गंगा के चौरासी घाट कहाँ पर स्थित है? वाराणसी में स्थित है। सारनाथ की बात करें तो बुद्ध की 80 फीट ऊंची प्रतिमा जो है वो कहाँ पर स्थित है? सारनाथ में स्थित है, ठीक है। अभी हमने सारनाथ के बारे में पढ़ा तो वहीं पर 80 फीट ऊंची प्रतिमा स्थित है महात्मा बुद्ध की। अयोध्या की अगर हम बात करें तो हनुमानगढ़ी बहुत फेमस है, आपने सुना होगा नाम इसका, ठीक है। तो हनुमानगढ़ी यहाँ पर स्थित है। पांच जैन तीर्थकरों के मंदिर जो हैं वो भी आपके अयोध्या में स्थित हैं, ठीक है। सिर्फ हिंदू धर्म के लिए नहीं, जैन धर्म के लिए भी काफ़ी फेमस है ये, ठीक है। पांच जो जैन तीर्थकर हैं उनके मंदिर भी यहाँ पर स्थित हैं। मथुरा की बात करें तो द्वारकाधीश मंदिर यहाँ पर स्थित है और कृष्ण जी से संबंधित बहुत सारे मंदिर यहाँ पर स्थित हैं, ठीक है। मथुरा सबसे ज़्यादा मंदिर यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। फिर हम बात करते हैं चित्रकूट की। चित्रकूट बहुत फेमस जगह है। यहाँ पर कामता नाथ मंदिर स्थित है। गुप्त गोदावरी आपने नाम सुना होगा कि जो गोदावरी नदी है निकलती है फिर यहाँ पर गुप्त हो जाती है, तो ऐसे करके गुप्त गोदावरी यहाँ पर स्थित है। कामता नाथ मंदिर यहाँ पर स्थित है चित्रकूट में। मिर्जापुर की अगर हम बात करें, ठीक है, तो मिर्जापुर में आपका बिंदुवासिनी जो मंदिर है वो यहाँ पर स्थित है। अष्टभुजी मंदिर यहाँ पर स्थित है और काली देवी मंदिर यहाँ पर स्थित है, ठीक है। तो माता के जितने भी मंदिर हैं वो आपके मिर्जापुर में स्थित हैं, जैसे बिंदुवासिनी, अष्टभुजी और काली देवी मंदिर। फिर हम बात करेंगे देवा यार की जो बाराबंकी में स्थित है, ठीक है। देवा शरीफ जो है बाराबंकी में स्थित है, मंदिर मेला भी वहाँ पर लगता है, तो बाराबंकी में स्थित है। यहाँ पर क्या स्थित है? तो संत हाजी बारिश अली शाह की मज़ार यहाँ पर स्थित है, ठीक है। याद रख लेना कि देवा जो है बाराबंकी में जगह है, यहाँ पर क्या स्थित है? तो संत हाजी वारिस अली शाह की यहाँ पर मज़ार स्थित है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भीतर गांव मंदिर कहाँ पर स्थित है या जेके टेम्पल कहाँ पर स्थित है? तो ये दोनों ही आपके कानपुर में स्थित है, ठीक है। कानपुर नगर में स्थित है भीतर गांव मंदिर और जेके टेम्पल।
ठीक है, ईंटों का बना है, बहुत पुराना है। भीतरगांव मंदिर और जेके टेंपल दोनों क्या है, कानपुर में स्थित है, ये याद रखना। ठीक है, एक नंबर में पूछा जाएगा कि भीतरगांव मंदिर कहाँ पे स्थित है, तो कानपुर में स्थित है। देवा जो है वहाँ पर क्या स्थित है, तो संत हाजी बारिश अली शाह की मज़ार स्थित है। मिर्जापुर में बिंदवासिनी मंदिर, अष्टभुजी और काली देवी मंदिर स्थित है। चित्रकूट में कामतानाथ मंदिर और गुप्त गोदावरी स्थित है। मथुरा में द्वारकाधीश मंदिर, अयोध्या में हनुमानगढ़ी और पाँच जैन तीर्थकरों के मंदिर स्थित हैं। सारनाथ में बुद्ध की 80 फीट ऊँची प्रतिमा स्थित है। वाराणसी में गंगा के चौरासी घाट और बाबा विश्वनाथ का मंदिर स्थित है। जौनपुर में अटाला मस्जिद स्थित है और फतेहपुर सीकरी में शेख सलीम चिश्ती की दरगाह स्थित है। ठीक है, तो इतना याद रखना है आपको। फिर एक क्वेश्चन ऐसे बन सकता है कि जो तीर्थ स्थान है उनका संरक्षण कैसे किया जाए। ठीक है, आपको पता है कि उत्तर प्रदेश में बहुत सारे तीर्थ स्थान हैं, लेकिन उन्हें आप कैसे बचाएँगे? धीमे धीमे करके लोग वहाँ पर गंदगी फैलाते हैं, फिर वहाँ पे मूर्तियों का तोड़ फोड़ हो जाती है, कई सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है, वो बर्बाद हो जाता है जो तीर्थ भी स्थल होता है, तो उसे आप कैसे बचा सकते हैं, कैसे उसका संरक्षण कर सकते हैं, तो ये क्वेश्चन बनेगा। तो पहला है कि किसी स्थान को क्षति ना पहुंचाएँ, ठीक है, अपनी तरफ से कोई भी नुकसान ना पहुंचाएँ किसी भी जगह को, कहीं भी तीर्थ स्थल पर आप घूमने जा रहे हैं, ठीक है, तो उसे आपको नुकसान नहीं पहुंचाना है। दूसरा कि प्रयास करें कि नदियों का जो जल है वो साफ एवं स्वच्छ है, क्योंकि बहुत सारे जो तीर्थ स्थल है वो नदियों के किनारे स्थित हैं, तो कोशिश करें कि वहाँ पर कोई भी गंदगी ना फैलाएं, ठीक है, उसे साफ रखें। तीसरा कि सांस्कृतिक विरासत की समुचित देखभाल रखें, ठीक है, तो बहुत सारे लोग भी लगाए जाते हैं इसके लिए, आपको भी देखभाल करनी है अगर आप घूमने वगैरह जा रहे हैं तो कोशिश करें कि उसकी देखभाल रहे, ऐसा ना हो कि कोई बहुत पुरानी मूर्ति आप उस पर हाथ रख के फ़ोटो खिंचाने लग जाए, गलती से वो टूट जाए, तो ध्यान रखें, देखभाल रखें। फिर है कि सांस्कृतिक विरासत का सम्मान करें, जो भी सांस्कृतिक विरासत है उसका सम्मान करें, ठीक है, मजाक ना उड़ाएँ किसी भी चीज़ का, ठीक है। बहुत सारी पुरानी पुरानी मूर्तियाँ बनी आप देखते हैं, ठीक है, तो आप कई चीज़ें उसमें अजीब भी देखने को आपको मिलेंगी आपको कि यार ये कैसी आर्ट है, आपके समझ के वो परे है, लेकिन हो सकता है कि उस समय के हिसाब से किसी ने वो अपने हाथों से बनाई है, कोई मशीन का यूज़ नहीं किया, तो उस हिसाब से वो बहुत अच्छी चीज़ है, ठीक है, बहुत अच्छी आर्ट है, मूर्तियाँ भी हो सकती हैं, आप उसके बारे में नहीं जानते, इतनी नॉलेज आपको नहीं है, तो उसका सम्मान करें, ठीक है, प्रयास करें कि सांस्कृतिक विरासत का सम्मान बना रहे, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स हैं, इन्हें याद कर लेना, तो ऐसे आप तीर्थ स्थानों का संरक्षण कर सकते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मज़ेदार है, कई सारी चीज़ें आपको जानने को मिलेंगी, तो अच्छे से इसे पढ़ लेना। नेक्स्ट टॉपिक है हम लोग पर्यावरण प्रदूषण के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, तो चार तरह की जो प्रदूषण है उनके बारे में हम बात करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.